हाय एवरीवन, मेरा नाम Izhaan Shabir है एंड मैंने NEET 2021 में 692 स्कोर किया था एंड बायोलॉजी में मेरे 360 आउट ऑफ 360 थे। आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा अपनी स्ट्रेटजी कि मैंने कौन से resources यूज़ किए थे बायोलॉजी के लिए जिनकी वजह से मैं परफेक्ट स्कोर अचीव कर पाया था। अलेवेंथ की स्टार्टिंग में मैंने कोचिंग ज्वाइन की हुई थी एंड कोचिंग के जो मॉड्यूल्स थे तो मैंने वो पढ़े थे स्टार्टिंग में, क्योंकि तब उतना ज़्यादा पता नहीं था कि एन सी ई आर टी से हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो वो एक सेल्फ डाउट था और टाइम भी दो साल का था, तो दो साल में तो एन सी ई आर टी आराम से कवर हो ही जाती। तो स्टार्टिंग में मैंने मॉड्यूल्स फॉलो किए थे, मॉड्यूल्स को मैंने अच्छे से पढ़ा था एंड मैंने आकाश और एलन दोनों के ही मॉड्यूल्स पढ़े थे क्योंकि टाइम था तब उतना अवेलेबल था कि मैं दोनों मॉड्यूल्स अच्छे से कवर कर सकता था। अलेवेंथ में जो टेस्ट हमारे होते थे उनमें कुछ क्वेश्चंस मॉड्यूल से भी होते थे, तो इस वजह से मैंने मॉड्यूल्स पढ़े, वरना अगर एन सी ई आर टी सिर्फ पढ़ता तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते थे जो सॉल्व नहीं हो पाते थे टेस्ट में, उसकी वजह से मॉड्यूल्स को भी मैंने पढ़ा एंड ऑलमोस्ट मॉड्यूल्स में एन सी ई आर टी का भी कवर हो जाता था। कुछ पॉइंट्स एक्स्ट्रा ही होते थे बट एन सी ई आर टी तो कवर हो ही जाती थी। उसके बाद ट्वेल्थ में भी लॉकडाउन हुआ था तो ऑनलाइन पढ़ना था, तो उसमें मैंने अगेन आकाश के मॉड्यूल्स भी पढ़े एंड एलन के कुछ कुछ मॉड्यूल्स पढ़े मैंने, बट जो चीज़ें ज़्यादा एन सी ई आर टी से डिविएटेड थी उन चीज़ों को मैंने उतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी, क्योंकि ट्वेल्थ आते आते पता चल गया था कि NEET का पेपर मेनली एन सी ई आर टी बेस्ड है, ज़्यादा एन सी ई आर टी से बाहर जाना भी एडवाइजेबल नहीं है। और हमारे जो टेस्ट होते थे कोचिंग में उनसे पहले मैं एन सी ई आर टी भी पढ़ लेता था, मॉड्यूल्स तो कवर हो ही चुके होते थे तो एन सी ई आर टी भी मैं टेस्ट से पहले एक दो बार पढ़ लेता था, ताकि अगर कोई पॉइंट कहीं रह गया हो, जैसे एन सी ई आर टी की समरी में कहीं पे कुछ ऐसा पॉइंट दिया होता है जो कि मेन टेक्स्ट में नहीं होता है, तो वो भी कवर अप हो जाता था टेस्ट से पहले। एंड फिर जब अलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का सिलेबस कंप्लीट हो गया था, जब फिर रिवीजन की बारी थी तो रिवीजन के टाइम पे मैंने मॉड्यूल्स नहीं पढ़े थे, चाहे आकाश के हों या एलन के हो। रिवीजन के टाइम पर मैंने बस एन सी ई आर टी पे फोकस किया एंड एन सी ई आर टी के ही मल्टीपल रिवीजन्स मैंने किए थे। एंड उस टाइम पर हमारी टेस्ट सीरीज़ भी चलती थी, तो उसमें जो थे फुल सिलेबस टेस्ट होते थे एंड फुल सिलेबस टेस्ट में ऑलमोस्ट 90 में से 87 टू 88 क्वेश्चंस एन सी ई आर टी के ही होते थे। एक दो क्वेश्चंस थे जो एन सी ई आर टी के बाहर थे, तो उतना तो एक दो साल में पता चल गया था कि किस पोर्शन से एन सी ई आर टी से बाहर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, वो भी प्रिपेयर था, तो एन सी ई आर टी से बाहर जाने की कोई ज़रूरत पड़ी नहीं। एंड इस पूरी preparation के दौरान ऑब्जेक्टिव्स मैंने सॉल्व किए थे अपने मॉड्यूल से या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे ज़्यादा फोकस किया था। और साथ में ही सर ने एक बुक सजेस्ट की थी डॉक्टर अली, ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी एंड इसमें N C E R T based objectives थे बहुत। इस बुक में एन सी ई आर टी की ऑलमोस्ट हर एक लाइन से क्वेश्चंस फ्रेम किए हुए थे, तो, तो एन सी ई आर टी पर अच्छी ग्रिप बनाने के लिए वो बुक से मैंने कुछ चैप्टर सॉल्व किए थे कि एन सी ई आर टी से किस तरीके के क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस की भी थोड़ी सी आदत रहे।
तो बस अगर मैं सम अप करूँ तो एंड में मैं यही कहूँगा कि अगर आप अलेवंथ ट्वेल्थ के रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो जिस भी कोचिंग में आप पढ़ रहे हैं उनके मॉड्यूल्स अगर आपको लगता है कि पढ़ने चाहिए तो you can read those modules. लेकिन अगर आप ड्रॉपर हैं तो आपके पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं है कि आप मॉड्यूल पढ़ सकें। आपकी first and foremost priority N C E R T होनी चाहिए कि एन सी ई आर टी का हर एक चैप्टर हमें लाइन बाय लाइन याद भी करना है और एन सी ई आर टी की हर एक लाइन को समझना भी है। बाकी आप जहाँ पढ़ रहे होंगे अपने टीचर्स से आप सजेशन लीजिए, वो आपको बेटर गाइड कर पाएंगे कि आपने किस तरीके से प्रिपेयर करना चाहिए और कौन से resources यूज़ करने चाहिए।